हरि ओम तत्सत। श्री हरि गीता ग्यारहवां अध्याय, विश्व रूप दर्शन योग। विभूति योग के बारे में बताने के बाद अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, मुझ पर अनुग्रह करने के लिए आपने परम गोपनीय अध्यात्म विषयक वचन अर्थात उपदेश आपके द्वारा जो कहा गया उससे मेरा अज्ञान नष्ट हो गया। क्योंकि हे कमल नेत्र, मैंने भूतों की उत्पत्ति और प्रलय आपसे विस्तार पूर्वक सुने, आपका अविनाशी प्रभाव भी सुना। हे परमेश्वर, आप अपने को जैसा कहते हो ऐसा ठीक है, परंतु हे पुरुषोत्तम, आपके ज्ञान, ऐश्वर्य, शक्ति, बल, वीर्य और तेज युक्त रूप को मैं प्रत्यक्ष देखना चाहता हूँ। इसलिए हे प्रभु, मेरे द्वारा वह आपका रूप देखना जाना शक्य है। यदि ऐसा मानते हैं तो हे योगेश्वर, आप अपने अविनाशी स्वरूप का मुझे दर्शन कराइए। इस प्रकार अर्जुन के प्रार्थना करने पर भगवान श्री कृष्ण बोले, हे पार्थ, मेरे सैकड़ों तथा हजारा नाना प्रकार के रूप, आकृति, वर्ण, अलौकिक रूपों को तू देख। हे भरतवंशी अर्जुन, मेरे में आदित्यों तथा अदिति के द्वादश पुत्रों को और आठ वसुओं को, एकादश रुद्रों को और दोनों अश्वनी कुमारों को और उनचास मरुदगणों को भी देख तथा और भी बहुत से पहले ना देखे जाने वाले आश्चर्यमय रूपों को देख। और हे अर्जुन, अब हाल ही में मेरे एक जगह स्थित हुए चराचर सहित संपूर्ण जगत को भी देख और भी जो कुछ तू देखना चाहता है वह सब देख। अध्यात्म की अत्यधिक उलझी हुई पहेलियों में एक पहेली से ये सूत्र शुरू होते हैं। वह पहेली है कि प्रभु बिना श्रम किए मिलता नहीं, और साथ ही जब मिलता है तो जिसे मिलता है उसे लगता है कि मेरे श्रम का फल नहीं, प्रभु की अनुकंपा है। जो उसे पा लेता है वह जानता है कि मैंने जो किया था उसका कोई भी मूल्य नहीं, और जो मैंने पाया वह सभी मूल्यों के अतीत है। जिसे मिलता है वह समझ पाता है कि यह प्रसाद है, यह ग्रेस है, यह अनुग्रह है। लेकिन जिसे नहीं मिला है, अगर वह यह समझ ले कि प्रभु प्रसाद से मिलता है, मुझे कुछ भी नहीं करना, तो उसे प्रसाद से कभी नहीं मिलेगा। मनुष्य श्रम करे, श्रम से परमात्मा नहीं मिलता, लेकिन मनुष्य इस योग्य हो पाता है कि प्रसाद की वर्षा उसे मिल पाती है।
झील गड्ढा वर्षों को पैदा करने का कारण नहीं है, लेकिन वर्षा हो तो गड्ढे में भर जाती है और झील उपलब्ध हो जाती है। वर्षा पहाड़ पर भी होती है, लेकिन पहाड़ के शिखर रूखे के रूखे रह जाते हैं। वर्षा गड्ढे पर भी होती है, लेकिन गड्ढा भर जाता है, अपूरित हो जाता है। गड्ढे के किसी श्रम से नहीं होती वर्षा, लेकिन गड्ढे का इतना श्रम जरूरी है कि वह गड्ढा बन जाए। कोई श्रम करके सत्य को नहीं पा सकता, क्योंकि सत्य इतना विराट है और हमारा श्रम इतना क्षुद्र कि हम उसे श्रम से ना पा सकेंगे। जो हमारे श्रम से मिलेगा वह हमसे छोटा होगा, हमसे बड़ा कभी नहीं हो सकता। जिसे मेरे हाथ गढ़ लेते हैं वह मेरे हाथों से बड़ा नहीं हो सकता, और जिसे मेरा मन समझ लेता है वह भी मेरे मन से बड़ा नहीं हो सकता। जिसे मैं पा लेता हूँ वह मुझसे छोटा हो जाता है। इसलिए श्रम से ना कभी कोई सत्य को पाता है, ना कभी कोई परमात्मा को पाता है, ना कभी कोई मोक्ष को पाता है। और साथ ही यह भी होता है कि बिना श्रम के भी किसी ने नहीं पाया। यह पहेली है। आइए सुनते हैं श्री हरि गीता का ग्यारहवां अध्याय। अर्जुन ने कहा, उपदेश यह अति गुप्त जो तुमने कहा करके दया, अध्यात्म विषयक ज्ञान से सब मोह मेरा मिट गया। विस्तार से सब सुन लिया, उत्पत्ति लय का तत्व है। मैंने सुना सब आपका अक्षय अनंत महत्व है। है आप वैसे आपने जैसा कहा है हे प्रभो, मैं चाहता हूँ देखना ऐश्वर्यमय उस रूप को। समझे प्रभो यदि आप मैं वह देख सकता हूँ सभी, तो वह मुझे योगेश अव्यय रूप दिखला दो अभी। श्री भगवान ने कहा, हे पार्थ देखो दिव्य अनुपम विविध वर्णाकार के शत शत सहस्त्रों रूप मेरे भिन्न भिन्न प्रकार के। सब देख भारत रुद्र वसु अश्वनि मरुत आदित्य भी, आश्चर्य देख अनेक अब पहले न देखे जो कभी। इस देह में एकत्र सारा जग चराचर देख ले, जो और चाहे देखना इसमें बराबर देख ले। मुझको न अपनी आँख से तुम देख पाओगे कभी, मैं दिव्य देता दृष्टि देखो योग का वैभव सभी।
संजय ने कहा, जब पार्थ से श्री कृष्ण ने इस भांति हे राजन कहा, तब ही दिया ऐश्वर्य युक्त स्वरूप का दर्शन महा। मुख नयन थे उसमें अनेकों ही अनेखा रूप था। पहिने अनेकों दिव्य गहने शस्त्र साज अनूप था। सीमा रहित अद्भुत महावह विश्वतो मुख रूप था। धारण किए अति दिव्य माला वस्त्र गंध अनूप था। नभ में सहस रवि मिल उदय हो, प्रभा पुंज महान हो। तब उस महात्मा कांति के कुछ कुछ प्रकाश समान हो। उस देव देव शरीर में देखा धनंजय ने तभी। बांटा विविध विध से जगत एकत्र उसमें है सभी। रोमांच तन में हो उठा आश्चर्य से मानो जगे। तब यो धनंजय सिर झुका कर जोड़ कर कहने लगे। अर्जुन ने कहा, भगवन तुम्हारी देह में मैं देखता सुरगण सभी। मैं देखता हूँ देव इसमें प्राणियों का संग भी। शुभ कमल आसन पर इसी में ब्रह्मदेव विराजते। इसमें महेश्वर और ऋषिगण दिव्य पन्नग साजते। बहुबाहु इसमें है अनेकों ही उदरमय रूप है। मुख और आंखें हैं अनेकों हरि स्वरूप अनूप है। दिखता न विश्वेश्वर तुम्हारा आदि मध्य न अंत है। मैं देखता सब और छाया विश्व रूप अनंत है। पहिने मुकुट मंजुल गदा शुभ चक्र धरते आप हैं। हो तेज निधि सारी दिशा दैदीप्त करते आप हैं। तुम दुर्निरीक्ष्य महान अपरंपार हे भगवान हो। सब और दिखते दीप्त अग्नि दिनेश सम द्युतिमान हो। तुम जानने के योग्य अक्षर ब्रह्म अपरंपार हो। जगदीश सारे विश्व मंडल के तुम्ही आधार हो। अव्यय सनातन धर्म के रक्षक सदैव महान हो। मेरी समझ से तुम सनातन पुरुष हे भगवान हो।
नहीं आदि मध्य न अंत और अनंत बल भंडार है। शशि सूर्य रूपी नेत्र और अपार भुज विस्तार है। प्रज्वलित अग्नि प्रचंड मुख में देखता मैं धर रहे। संसार सारा तप्त अपने तेज से हरि कर रहे। नभ भूमि अंतर सब दिशा इस रूप से तुम व्यापते। यह उग्र अद्भुत रूप लखि त्रैलोक्य थर थर कांपते। ये आप ही में देव वृंद प्रवेश करते जा रहे। डरते हुए कर जोड़ जय जय देव शब्द सुना रहे। सब सिद्ध संग महर्षि गण भी स्वस्ति कहते आ रहे। पढ़कर विविध विध स्तोत्र स्वामिन आपके गुण गा रहे। सब रुद्र गण आदित्य वसु है साध्य गण सारे खड़े। सब पितर विश्वे देव अश्विनी और सिद्ध बड़े बड़े। गंधर्व गण राक्षस मरुत समुदाय एवं यक्ष भी। मन में चकित होकर हरे वे देखते तुमको सभी। बहुनेत्र मुख वाला महाबाहु स्वरूप अपार है। हाथों तथा पैरों व जंघा का बड़ा विस्तार है। बहु उदर इसमें और बहु विकराल डाढ़े हैं महा। भयभीत इसको देख सब हैं भय मुझे भी हो रहा। यह गगन चुंबी जगमगाता हरि अनेकों रंग का। आंखें बड़ी बलती खुला मुख भी अनोखे ढंग का। यह देख ऐसा रूप मैं मन में हरे घबरा रहा। नहीं धैर्य धर पाता न भगवन शांति भी मैं पा रहा। दाढ़े भयंकर देख पड़ता मुख महाविकराल है। मानो धधकती यह प्रलय पावक प्रचंड विशाल है। सुख है न ऐसे देख मुख भूला दिशाएं भी सभी। देवेश जग आधार हे भगवन करो करुणा भी। धृतराष्ट्र सुत सब साथ उनके ये नृपति समुदाय भी। श्री भीष्म द्रोणाचार्य कर्ण प्रधान अपने भट सभी। विकराल डाढ़ों युत भयानक आपके मुख में हरे।
अति वेग से सब दौड़ते जाते धड़ाधड़ हैं भरे। ये दिख रहे सब कुछ दांत में लटके हुए रणशूर हैं। इस डाढ़ में पिस कर अभी जिनके हुए शिर चूर हैं। जिस भांति बहु सरिता प्रवाह समुद्र प्रति जाते बहे, ऐसे तुम्हारे ज्वालमुख में वेग से नर जा रहे। जिस भांति जलती ज्वाल में जाते पतंगे वेग से, यो मृत्यु हित ये नर मुखों में आपके जाते दसे। सब ओर से इस ज्वाल में मुख में नरों को धर रहे। देवेश रसना चाटते भक्षण सभी का कर रहे। विष्णु प्रभाएं आपकी अति उग्र जग में छा रही। निज तेज से संसार सारा ही सुरेश तपा रही। तुम उग्र अद्भुत रूपधारी कौन हो बतलाइए। हे देव देव नमामि देव प्रसन्न अब हो जाइए। तुम कौन आदि पुरुष स्वरूप हो यह जानना मैं चाहता। कुछ भी न मुझको आपकी इस दिव्य करनी का पता। श्री भगवान ने कहा, मैं काल हूँ सब लोक नाशक उग्र अपने को किए। आया यहाँ संसार का संहार करने के लिए। तू हो न हो तो भी धनंजय देख तेरे बिन लड़े। ये नष्ट होंगे वीर वर योद्धा बड़े सब जो खड़े। अतएव उठ रिपुदल विजय कर प्राप्त कर सम्मान को। फिर भोग इस धन धान्य से परिपूर्ण राज्य महान को। हे पार्थ मैंने वीर ये सब मार पहले ही दिए। आगे बढ़ो तुम युद्ध में बस नाम करने के लिए। ये भीष्म द्रोण तथा जयद्रथ कर्ण योद्धा और भी जो वीरवर हैं मार पहले ही दिए मैंने सभी। अब मार इन मारे हुओं को वीरवर व्याकुल न हो। कर युद्ध रण में शत्रुओं को पार्थ जीतेगा अहो। संजय ने कहा, तब मुकुटधारी पार्थ सुन केशव कथन इस रीति से अपने उभय को जोड़कर कंपते हुए भयभीत से, नमते हुए गदगद गले से और भी डरते हुए श्री कृष्ण से बोले वचन यो वंदना करते हुए।
अर्जुन ने कहा, होता जगत अनुरक्त हर्षित आपका कीर्तन किए, सब भागते राक्षस दिशाओं में तुम्हारा भय लिए। नमता तुम्हें सब सिद्ध संग सुरेश बारंबार है। हे ऋषिकेश समस्त ये उनका उचित व्यवहार है। तुम ब्रह्म के भी आदि कारण और उनसे श्रेष्ठ हो। फिर हे महात्मन आपकी यो वंदना कैसे न हो। संसार के आधार हो हे देव देव अनंत हो। तुम सत असत इनसे परे अक्षर तुम्ही भगवंत हो। भगवन पुरातन पुरुष हो तुम विश्व के आधार हो। आदि हो आदि देव तथैव उत्तम धाम अपरंपार हो। ज्ञाता तुम्ही हो जानने के योग्य भी भगवंत हो। संसार में व्यापे हुए हो देव देव अनंत हो। तुम वायु यम पावक वरुण एवं तुम्ही राकेश हो। ब्रह्मा तथा उनके पिता भी आप ही अखिलेश हो। हे देव देव प्रणाम देव प्रणाम सहसो बार हो। फिर फिर प्रणाम प्रणाम नाथ प्रणाम बारंबार हो। सानंद सन्मुख और पीछे से मेरा प्रणाम सुरेश हो। हरि बार बार प्रणाम चारों ओर से सर्वेश हो। है वीर शौर्य अनंत बलधारी अतुल बलवंत हो। व्यापे हुए सब में इसी से सर्व हे भगवंत हो। तुमको समझ अपना सखा जाने बिना महिमा महा। यादव सखा हे कृष्ण प्यार प्रमाद या हठ से कहा। अच्युत हंसाने के लिए आहार और विहार में। सोते अकेले बैठते सब में किसी व्यवहार में। सबकी क्षमा मैं मांगता जो कुछ हुआ अपराध हो। संसार में तुम अतुल अपरंपार और अगाध हो। सारे चराचर के पिता हैं आप जग आधार हो। है आप गुरुओं के गुरु अति पूज्य अपरंपार हो। त्रैलोक में तुम सा प्रभु कोई कहीं भी है नहीं। अनुपम अतुल्य प्रभाव बढ़कर कौन फिर होगा कहीं। इस हेतु वंदन योग्य ईश शरीर चरणों में किए। मैं आपको करता प्रणाम प्रसन्न करने के लिए। ज्यों तात सुत के प्रिय प्रिया के मित्र सहचर अर्थ है।
अपराध मेरा आप त्यों ही सहन हेतु समर्थ हैं। यह रूप भगवन देख कर पहले न जो देखा कभी। हर्षित हुआ मैं किंतु भय से है विकल भी मन अभी। देवेश विश्वाधार देव प्रसन्न अब हो जाइए। हे नाथ पहला रूप ही अपना मुझे दिखलाइए। मैं चाहता हूँ देखना तुमको मुकुट धारण किए। है सहस बाहु शुभ करो में चक्र और गदा लिए। हे विश्वमूर्ते फिर मुझे यह सौम्य दर्शन दीजिए। वह ही चतुर्भुज रूप हे देवेश अपना कीजिए। श्री भगवान ने कहा, हे पार्थ परम प्रसन्न हो तुझ पर अनुग्रह भाव से। मैंने दिखाया विश्व रूप महान योग प्रभाव से। यह परम तेजोमय विराट अनंत आदि अनूप है। तेरे सिवा देखा किसी ने भी नहीं यह रूप है। हे कुरु प्रवीर न वेद से स्वाध्याय यज्ञ न दान से। दिखता नहीं मैं उग्र तप यह क्रिया कर्म विधान से। मेरा विराट स्वरूप इस नरलोक में अर्जुन कहीं अतिरिक्त तेरे और कोई देख सकता है नहीं। यह घोर रूप निहार कर मत मूढ़ और अधीर हो। फिर रूप पहला देख भय तज दुष्ट मन में वीर हो। संजय ने कहा, यूँ कह दिखाया रूप अपना सौम्य तन फिर धर लिया। भगवान ने भयभीत व्याकुल पार्थ को धीरज दिया। अर्जुन ने कहा, यह सौम्य नर तन देख भगवान मन ठिकाने आ गया। जिस भांति पहले था वही अपनी अवस्था पा गया। श्री भगवान ने कहा, हे पार्थ दुर्लभ रूप यह जिसके अभी दर्शन किए, सुर भी तरसते हैं इसी की लालसा मन में लिए। दिखता न मैं तपदान अथवा यज्ञ वेदों से कहीं, देखा जिसे तूने उसे नर देख पाते हैं नहीं। हे पार्थ एक अनन्य मेरी भक्ति से संभव सभी, यह ज्ञान दर्शन और मुझमें तत्व जान प्रवेश भी। मेरे लिए जो कर्म तत्पर नित्य मत पर भक्त है, पाता मुझे वह जो सभी से वैरहीन विरक्त है। ग्यारहवां अध्याय समाप्त हुआ। हरि ओम तत्सत।